देश में छह चरणों का चुनाव संपन्न हो चुका है। सातवें व अंतिम चरण में एक जून को हिमाचल सहित सात राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश की सत्तावन सीटों पर मतदान होना है। प्रदेश में चार लोकसभा सीटों शिमला, मंडी, कांगड़ा और हमीरपुर के साथ साथ छह विधानसभा सीटों सुजानपुर, बड़सर, कुटलैहड़, लाहौल स्पीति, गगरेट और धर्मशाला में उपचुनाव के चलते एक जून को वोट डाले जाएँगे। हमीरपुर संसदीय सीट की बात की जाए तो केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर पर लगातार पांचवीं बार भाजपा ने भरोसा जताया है। अनुराग ठाकुर पांचवीं बार जीत हासिल करने के लिए चुनावी मैदान में डटे हुए हैं। अनुराग ठाकुर ने जिस तरह लंबे समय से सियासी पिच पर सफलता की सीढ़ी चढ़ी, जो अपने आप में एक मिसाल से कम नहीं है। अनुराग ठाकुर ने 2008 में लोकसभा का पहला उपचुनाव जीता था, तब से लेकर आज तक उनकी जीत का ग्राफ ऊपर उठता जा रहा है। उधर कांग्रेस ने सतपाल रायजादा पर दांव खेलते हुए हमीरपुर संसदीय सीट से चुनावी रण में उतारा है। प्रदेश में कांग्रेस उपाध्यक्ष की जिम्मेदारियाँ निभा रहे सतपाल रायजादा को जिताने में मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू, उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री की प्रतिष्ठा भी दांव पर है, क्योंकि ऐसा पहली बार है जब मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री इसी संसदीय क्षेत्र से हैं। सतपाल रायजादा वर्ष 2017 में भाजपा के सतपाल सत्ती को पराजित कर ऊना विधानसभा से पहली बार विधायक बने थे। वर्ष 2022 में रायजादा ने दूसरी बार भी चुनाव लड़ा, जिसमें उन्हें सतपाल सत्ती से शिकस्त मिली। कांग्रेस पार्टी ने एक बार फिर सतपाल रायजादा पर भरोसा जताते हुए इस बार लोकसभा चुनाव में उतारा है। दोनों उम्मीदवारों के द्वारा प्रचार में अपनी अपनी प्राथमिकताएँ बताते हुए जनता को रिझाने का प्रयास किया जा रहा है। इस दौरान दोनों पार्टियों का आरोप प्रत्यारोप भी लगातार जारी है। अब दोनों प्रत्याशियों के भाग्य का फैसला एक जून को जनता ही करेगी।